Kedarnath Singh ji की कविता है रोटी। उसके बारे में कविता करना हिमाकत की बात होगी और वो मैं नहीं करूंगा। मैं सिर्फ आपको आमंत्रित करूंगा कि आप आएं और मेरे साथ सीधे उस आग तक चलें, उस चूल्हे तक जहां वो पक रही है, एक अद्भुत ताप और गरिमा के साथ, समूची आग को गंध में बदलती हुई दुनिया की सबसे आश्चर्यजनक चीज वो पक रही है। और पकना लौटना नहीं है जड़ों की ओर, वो आगे बढ़ रही है, धीरे धीरे झपट्टा मारने को तैयार। वो आगे बढ़ रही है, उसकी गर्माहट पहुंच रही है आदमी की नींद और विचारों तक। मुझे विश्वास है आप उसका सामना कर रहे हैं। मैंने उसका शिकार किया है। मुझे हर बार ऐसा ही लगता है जब मैं उसे आग से निकलते हुए देखता हूं। मेरे हाथ खोजने लगते हैं अपने तीर और धनुष। मेरे हाथ मुझी को खोजने लगते हैं जब मैं उसे खाना शुरू करता हूं। मैंने जब भी उसे तोड़ा है, मुझे हर बार वो पहले से ज्यादा स्वादिष्ट लगती है, पहले से ज्यादा गोल और खूबसूरत, पहले से ज्यादा सुर्ख और पकी हुई। आप विश्वास करें, मैं कविता नहीं कह रहा, सिर्फ आग की ओर इशारा कर रहा हूं। वो पक रही है और आप देखेंगे ये भूख के बारे में आग का बयान है जो दीवारों पर लिखा जा रहा है। आप देखेंगे दीवारें धीरे धीरे स्वाद में बदल रही हैं। Kedarnath Singh ji.